तो चैनल पे नए आने वाले दोस्तों से मैं गुजारिश करूंगा कि वो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आ जाएं, चलते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ।
जी तो अभी हम जो प्रॉब्लम डिस्कस करने जा रहे हैं वो उसका मेन्यू मैं आपको बता दूं। हैकर के अंदर प्रिपेयर एल्गोरिथम्स और स्ट्रिंग एल्गोरिथम्स के अंदर इस प्रॉब्लम का नाम है टू स्ट्रिंग्स। ओके, अच्छा, ये इसका जो डिफ़िकल्टी है वो इजी है और आ जाते हैं प्रॉब्लम डिस्कशन की तरफ। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये पहले ही बता दूं कि ये आसान सा ही है, लेकिन इसके टेस्ट केसेस में क्या मसला है वो भी हम डिस्कस करते हैं और उनके सॉल्यूशंस को भी डिस्कस करते हैं, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि S one equals to and S two equals to art, these share the common sub string as a, ठीक है। Given two strings, determine if they share a common substring, a substring may be as small as one character, ठीक है। तो पहले वाले और दूसरे वाले के बीच में अगर कोई भी सब स्ट्रिंग या कोई सिंगल करेक्टर भी अगर मैच हो रहा है तो that means they are sharing some sub string. अब जैसे सेकंड वाला है B E C A T, तो इन दोनों में कोई भी शेयरिंग नहीं है, ठीक है। तो हमें जो है स्ट्रिंग uh, जो रिटर्न करना होगा वो आइदर येस या नो, बस इस तरह रिटर्न करना होगा, ठीक है। अब जैसे string S one equals to I string, string S two equals to another string, तो यहाँ पर ए कॉमन है लाइक दिस, ठीक है, या उसके अलावा भी आगे भी कॉमन है, लेकिन यहाँ पर ए ही कॉमन आ जाती है, ठीक है। तो येस और नो हमें रिटर्न करना पड़ेगा। इसने सैम्पल इनपुट दिया हुआ है, आ, जैसे हेलो और वर्ल्ड, इनके अंदर जैसे आ, ओ है, एल है, ये मैचिंग हो रही है, लेकिन ये हाई और वर्ल्ड के अंदर कोई भी मैचिंग नहीं हो रही। तो ये सिंपल येस और नो इसने यहाँ पर रेस्पॉन्स दे दिया हुआ है, ठीक है। तो हम <clears throat> देखने में अभी तक आ, थोड़ा सा सिंपल ही लग रहा होगा, लेकिन क्या मसला हो सकता है, हम दो सॉल्यूशंस आज डिस्कस करने लगे। एक सॉल्यूशन नंबर वन जिसमें टेस्ट केसेस में मसला है और एक सॉल्यूशन नंबर टू जिसमें टेस्ट केसेस सारे क्लियर हैं हमारे, ठीक है जी। आ जाएं, चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ। अच्छा, सबसे पहले हम सॉल्यूशन नंबर वन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर सिंपल हमने क्या किया कि हमें एस वन और एस टू मिला, हमने एक फॉर लूप चलाया एस वन के ऊपर, तो हमें वर्डिंग बाय वर्डिंग जो है करेक्टर बाय करेक्टर, ताकि हमें ये एस वन का जो भी करेक्टर है वो मिलता रहे, ठीक है। To match equals to S one dot character at I, like zero one two वो मिलता रहे। और ये जो एस टू है इसके ऊपर हमने लूप चलाया और सिर्फ हमने एक इफ़ की कंडीशन लगाई आ, कि अगर वहाँ पर टू मैच हो रहा है तो रिटर्न येस कर दो, अदरवाइज नो कर दो। सीम्स लाइक सिंपलेस्ट। लेकिन अब अगर आप इमेजिन करें कि स्ट्रिंग के अंदर अगर मुझे पाँच हज़ार करेक्टर्स यहाँ मिलते हैं और पाँच हज़ार करेक्टर्स यहाँ मिलते हैं, ठीक है, या उससे भी ज़्यादा अगर हमें मिलते हैं, तो फिर कितनी कंडीशंस होंगी, कितने लूप्स होंगे, कितनी कितनी कंडीशंस चल रही होंगी। इसके अलावा लेट से अगर ये एस वन है और एस वन के अंदर हमें पाँच हज़ार करेक्टर्स अगर मिलते हैं सिर्फ लाइक दिस, ठीक है, और हमारी जो एस टू है उसके अंदर ए है ही नहीं, तो भी आपकी खामा खा की इफ़ कितनी मरतबा चल रही होगी, वही ए को बार बार चेक करेगी, बार बार चेक करेगी, बार बार चेक करेगी, लाइक दिस। तो ये चीज़ें इस तरह चल रही होंगी, ठीक है। तो इसमें अब मसला कहाँ आ जाता है, मसला आ जाता है इसकी परफॉर्मेंस का, मसला आ जाता है इसमें डुप्लीकेशन आपकी जो कंडीशन चेक है उसमें आ जाता है, ठीक है, और खामा खा के आपके लूप्स के अंदर आ जाता है। <clears throat> तो आपके टेस्ट केसेस जो परफॉर्मेंस वाले हैं वो सारे फेल हो जाते हैं, क्योंकि टेस्ट केस के अंदर पाँच हज़ार करेक्टर्स भी आ सकते हैं, एक लाख करेक्टर्स भी आ सकते हैं, तो लाइक दिस, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं सॉल्यूशन नंबर टू के वो हमने किस तरह किया। अच्छा, हमें पता है कि जो सेट होता है उसके अंदर डुप्लीकेट्स ऐड नहीं होते, वो डुप्लीकेट्स को रिमूव कर देता है और उसमें जो भी करेक्टर्स होंगे वो यूनिक होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें हमने क्या किया कि एक सेट बनाया और सेट के अंदर हमने सारे जो एस वन थे वो सारे ऐड करते गए, ठीक है, सेट के साथ। तो वो हम सारे यहाँ पर ऐड कर दिए। तो अगर लेट से कि इसके अंदर five times sorry five thousand times भी अगर ए था तो वो हमें एट द एंड क्या मिलेगा, ए। और हमने सिर्फ एक सिंगल लूप लगाया और लूप के अंदर कोई कंडीशन भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद हमने दूसरा लूप लगाया यहाँ पर कि यहाँ पर एस टू जो है अगर वो कंटेन करता है सी को, जो सेट में डेटा हमारा गया हुआ है, तो वो यहाँ पर येस कर दे, अदरवाइज वो यहाँ पर हमें नो दे दे, ठीक है। तो क्या फ़र्क पड़ा, सबसे पहला फ़र्क ये पड़ा कि पहला लूप तो पूरा चल गया, ठीक है, पहले लूप का मसला नहीं है, वो पूरा का पूरा चलेगा और चल गया। दूसरे लूप में हमें क्या फ़ायदा हुआ, अगर फाइव थाउजेंड टाइम्स हमें ए चेक करना पड़ता तो वो अब क्या हो गया, वन टाइम पड़ गया जस्ट, ठीक है। या इस तरह के कोई करेक्टर्स हैं, एक करेक्टर मल्टीपल टाइम्स है तो वो सारा करेक्टर सिंगल टाइम आ जाएंगे, लाइक ए एक बार आ जाएगा, जे एक बार आ जाएगा, बी डी और के, इस तरह लाइक एक एक बार आ जाएंगे और एस लाइक दिस, ठीक है। तो जो इनपुट होगा वो इस तरह होगा तो आउटपुट इसका इस तरह हो जाएगा। तो हमने कितनी कंडीशंस पहली चीज़ के बचा ली, ठीक है। दूसरा ये किया कि यहाँ पर वो ऊपर भी किया, यहाँ भी किया हुआ है कि यहाँ पर हमने कंटेंट्स का मेथड इस वजह से यूज़ कर लिया क्योंकि वहाँ पर हमें ऊपर वाले उसके अंदर हमें एक एक मरतबा एक एक करेक्टर मिल रहा था, ठीक है, और एक एक करेक्टर के अगेंस्ट जो है हमें चेक करना पड़ रहा था, लेकिन यहाँ हमने कंटेंट्स चला दिया तो वो जहाँ कहीं भी होगा हमें पूरा लूप चलाने की कोई ज़रूरत नहीं सेकंड वाले के ऊपर भी। तो हमने बस ये वाली जो सेट था इसके ऊपर ही सिर्फ लूप चलाया और सिर्फ कंटेंट्स का मेथड चला गया। अगर कंटेंट्स है तो दैट मीन्स कि वहाँ पर अवेलेबल है और पहला ही उसको कंटेंट्स मिल जाता है। अगर लेट से ए ही उसको मिल जाता है यहाँ पे किसी भी जगह पे इस एस टू के अंदर, तो वो क्या करेगा, यहाँ पर उसको रिटर्न ट्रू कर देगा, येस कर देगा, अदरवाइज उसको रिटर्न नो कर देगा, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे सवालात होते हैं जो हमें इनिशियली लग रहे होते हैं कि बहुत आसान है, लेकिन जब उन, उनके टेस्ट केसेस को देखते हैं और सारी चीज़ों को देखा जाता है और अगर आप एक इंटरव्यू दे रहे हो इस तरह का, तो आपकी इस परफॉर्मेंस को भी देखा जाता है, इस ऑप्टिमाइजेशन को भी देखा जाता है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को भी देखा जाता है, तो ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो इस वजह से मैंने आपको दो सॉल्यूशंस दिखा दिए और दोनों सॉल्यूशंस का मैंने आपको फ़र्क भी बता दिया कि ये सॉल्यूशन है तो बिल्कुल सही, लेकिन कितना टाइम टेकिंग है और क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं यहाँ पे। और ये सॉल्यूशन भी मैंने आपको बता दिया कि कैसे हमने पहले इसको ऑप्टिमाइज़ कर दिया, ऑप्टिमाइज़ करने के बाद हमने सिर्फ एक बार ही ऊपर लूप चलाया और हमें कंटेंट्स के मेथड को यूज़ करते हुए हमने यहाँ पर जो भी येस रिटर्न करना था तो अदरवाइज़ रिटर्न कर दिया नो। ठीक है, दैट्स इट।